हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टु माई चैनल होम साइन्स एक्जाम मास्टर आज हम लोग टेक्स्टाइल में जो हम लोग पढ़ रहे थे कल हम लोगोंने आपको जो बेसिक चीजें हैं टेक्स्टाइल में जो आपके एक्जाम के पॉइंट ओफ यू से इंपोर्टन हैं वो मै यह हमारी जट्वास हैं और यह हमारी क्या है एस्ट्विस्ट है तो इसी को थोड़ा सा बढ़ा करके बताए Gया कि दो तरह की हम ज़्य कlang में इस estoy कर दो बartment कर यह तो ज्यादा बेहतर हो होती है तो आप जाने कि जो जैड़ विस्ट है वह ज्यादध मानी जाती है इसलिए मैंने िकलॉक सब्सक्राइब कि आप जाने कि जो दो प्रकाल की जो हमारी Twists है उसमें जो Z Twists है बो जाधा standard म मानी जाती है अच्छा Z Twists की अगर हम बात करें ये इस तरह से चलती ہے तो ये clockwise है और ये जो हमारी S Twists है ये इस तरह से होती है तो ये हमारी एस्ट्विस्ट हो गई उसके आगे जो मैं कह रही थी आप से कि करगों के आज हम लोग करगों के बारे में पढ़ेंगे मैंने आपके यहां से प्रशन अक्सर पूछ लिए जाते हैं तो यह देखिए करगे का पूरा चित्र और प्रमिला वर्मा की बुक अगर आप पिरैं फीचर मिले तो जरूरा अप्रमिला वर्मा को ही प्रिफ़र करियेगा ठीक है तो यहां कि मैंने धागों यह पूरा करगह करह लें एक किस तरह से करग होता है तो जो करगा है उसके जो पांच उसके है वह इंपॉर्टेंट यह कौन से हैं आप लेक着 यह मैंनी तो यह फ्ट नहीं है इसको आप ध्यान से देखिए लंबाई वाले थागे इसाइ जा रहे हैं ठाधके और हमारे बाने के ढगे यह चोड़ाई वाले थागे इस तरह से जा रहे हैं कि अब को क्लियर हो गया हो गया होका कि जानको पर ही पर लपेटा जांग झारा है और इस पर लपेट रहे हैं मैंक इंग और हिन्हां पर शूर्प बीम फिर अगला है ऑगला है लपर थे के पकी और द DVD पता शुड Elsजग वजण और अब कर दो क्पर है जा जब एक अतुam तो ये क्या हो जाती है हमारी cloth beam हो जाती है और warp beam जो है ये कहां इस्तित होता है ये हमारे करगे के पीछे की ओर इस्तित रहता है इस पर ताने के धागों को चढ़ाया जाता है वार्प नाम से ये इसपस्ट होता है कौन सा वार्प मतलब ताने का धागा ओके ताने के धागे पर चढ़ाया जाता है और फटीक धागे के घर्जाने पर हलकी सी गटी से घूमकर उसके उपर लिप्टे धागों निरणतर घूमती रहती है और दूसरी जिए हमारी क्लट बीम है यह cloth beam क्या करती है यह beam करगे के अगले भाग के सीरे पर इस्तित होती है मतलब एक सीरी पर आपको वाब beam और दूसरे पर आपको cloth beam देखने को मिलती है फिर जो cloth beam के आते हुए भागों के सीरे से लपेटे जाते हैं जिसमें करगे में ताने के धागे पूरी तरह से तन जाएं क्योंकि टाइट रहेंगे तो तन जाएंगे कपड़ा बनना जैसे ही प्रारंब होता है वैसे ही यह बीम तैयार कपड़े को लपेटता जाता है देखे मैंने नामसे सपस्ट है cloth beam तो बने हुए जैसे ही तैयार होता है तो लपेटा रहता है तो जो यह इसकी जो यह तन्यता है इसकी यह क्या इसकी बनी रहती है इसी के कारण तो अब आप जानेंगे कि कप्ड़ को फे लपेटा जाता है क्लोध वीम के अंतरगत आता है कि अच्छा बिदे देख रहे हैं यहां पर हार्नेस हार्नेस क्या है यह कर्भा करगे में लगा हुआ एक फ्रेम्स करगे में यह लगा हुआ एक फ्रेम है यहां पहोता है तरहें से तार लगे होते हैं और इसी हिडल के अंधर से क्या करते हैं इस नेक धागे के इसी छिद्र वार्बीम से ट्लाद-बीम तख जाते हैं तो जो Henceil वाले धागे यूं तने प्रतेक छिद्र शिद्र हो कि रिया को नियंत्तु किन अधिकतम 40 देए कारट है कितने कम से कम दो या अधिकतम 40 सित यह होते हैं और आप यह ऑप को यह होगा है कि tidak किसका है यह महां नहीं नहीं है पर देख रहे होगा दैममेंड शेप का एक बलेक कलरीर आप यही सारे हैं आपके हिडल हैं ठीक तो यह आपको has एख गर हो गया अब हम लोग क्या जैने रगे हम लोग जैने वाब इम क्लोफ बीम और क्या थर्ड है हमारा harness फिर उसके बाद और जो जौथा पॉइंट जौथा है हमारा चौथे में है हमारा shuttle अच्छा शटल क्या होता है तो शटल पर बाने का धागा लपेटा हुआ होता है यह है आपका शटल ओके शटल पर बाने का धागा लपेटा हुआ होता है इस तरह से यह काम करेगा ठीक है शटल लगातार बाएं से दाएं तथा दाएं से बाएं की ओर आती जाती है इसमें ल क्या कहते हैं एक पिक कहते हैं यह देख़ए अगर पूछा जाया कि पिक क्या है तो एक पुछा जाया तो फी एक पिक कहते हैं तो इसको क्या कहते हैं तो आई वोप की आपको याद रहेगा कि पिक अगर तो वो हमारे शेटल से संबंदित है हीडल, एच फॉर हीडल, एच फॉर हरनेस, ठीक है, तो आप हरनेस से जाएंगे, फिर पांच बाइट है हमारा रीड, रीड क्या चीज है, ठीक है, रीड और बैटन, यहां पे दिया हुआ है, कि करगे में एक कंगी के समान का एक भाग हो चलता है ठीक है तो शेटल द्वारा जब पंक्ती बुनकर तयार हो जाती है तब रीड आगे की और जाकर बुनी हुई पंक्तियों को ऐसे ठोक देता है तो जब यह ठोकेगा तो क्या होगा कि वो ताने और बाने के धागे क्या हो जाते हैं आपस में सेट हो जाते हैं और इस प्रकार वस्तर की लंबाई सतत बढ़ती जाती है आई होप की अब आपको यह पांचों पार्ट इसके क्लियर हो गए होंगे एक्जाम में आएगा तो बिल्कुल भी आप मिस्टेक नहीं करेंगे ठीक है वाब बीम क्या है जिस पर ताने के भागे लिपते हुए होते हैं क् हारुनेस कुछ नहीं हेली हारनेस इन फ्रेम है जिसमें सारे हार तार लगे हुए होते हैं और उसमें एक हीडल भी अर्शाय ताने के थागे एकक कर कitter में हारे सो उरनेस हो गया फी शेचल की बार्त करते हैं जब इस तरह से gonna हुआ शटल में। जब बाने से हाइन के धागे को इस तरह से लेकर के जाए गांगा उसकी शटल कीए our ने देख Pakप टुमाम्य से लिखता है कि कर देखिए तो एपर पूरी कर लेदा है तो इसको क्या कहते हैं एक पिक कहते हैं कंगी या रीड कंगी या रीड क्या है कि ये नामी लिख दिया है यहां पर कंगी या रीड तो कंगी की तरह होती है इसमें भी वायर्स लगे हुए होते हैं और जब धागा अपनी ये पूरा कर लिया तो ठोक करके आगे की तरफ उसक आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा और इसी में से प्रश्ण आते हैं कि कौन सा भाग का क्या कारे हैं तो वाब बीम बीम हारने शटल और रीड आपको एकदम याद रखना है फिर यहां हीडल वाला मैंने बता ही दिया था आपको हीडल क्या है इसलिए मैंने चित्रे यहां पर मेंचन किया कि जिससे आपको कोई आपको कन्फ्यूजन ना रहे और बुनाई की प्रक्रिया की बात हम करें तो बुनाई की प्रक्रिया जो होती है जिसको हम कहेंगे कि लपेटना चोड़ना पर आप लगदे सकते हैं, या वैसे भी दे सकते हैं, तो इसको पनाई कि इस प्रक्रिया में हादेस्ट के लिए लगदे सकते हैं, जिनके नीचे से शेटल को गुजरना है, ठीक है अब हमें पता चल गया ना कि शेटल क्या है तो शेटल वही जो बाने के धागे को यू कर रहा है ना तो उसको क्या करेगा कि उन उन धागों को उठाएगा वीविंग में जानते हैं एक छोड़ते हैं एक उठाते हैं इस तरह से तो उनको उनको उठाएंगे जिसको न तरफ डाला जाता है अब मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा जब इधर से इधर जाता है तो जैसे एक छोड़ कर एक या दो छोड़ कर एक जो भी हो तो इसको जब हम उपर की तरफ उठा देंगे तो क्या एक शेड जैसा बन जाएगा ना इसलिए पहली प्रक्रिया क मेरे डाल दिया जाता है और यह करगा करगे के आरपात की या चिद्र में से एक ओर से निकल जाता है इस टैस कि दागे की भराई को एक पी जो पहले नीचे था जब उसको उपर उठाएगा तो वो क्या हो जाएगी? पिकिंग हो जाएगी और फिर एक नया शेड़ बन जाएगा मतलब पहले जिसकी भराई हो गई वो आप नीचे रहेंगे और अब जिसकी नहीं हुई थी भराई जिसका shed बना था अब दुबारा उसकी भराई होगी और जिसकी हो चुकी उसका shed बन जाएगा तो ये क्रिया क्या कहते हैं क्योंकि पिक करके उपर उठा रहा है और कौन से धागे को ये हमारे ताने के धागे को उपर उठा रहा है फिर उसके बाद हम बात करते हैं बीटनिंग की बीटनिंग क्या है कि ताने के धागे पर जब एक पिक के द्वारा एक पंक्त के धागे भ वह ऑनका होगे कि तरफुकने को विट बी तरफ बहरी हुई करेंग को थ coriander कr akt generous को यह कौन यह काम करेंगा यहजा चոड करेंगा मतलब रीट जब यह तयार हो जाते हैं ताने और बाने के धागे तो यह जो हमारा क्या है रीड जिसको हम कह रहे हैं रॉड रॉड से ठुकाई करेंगे तो रॉड से क्या करता है पीछहली पंक्ति को आगे की तरफ ठोक देता है तो वह कौन सी क्रिया हो जाती है बीटिनिंग की प्रक्रि था दिये जाने के बाद ताने के धागे वाली वार्बीम जो थोड़ा सा घूम कर आगे की ओर धीला छोड़ देती है और उससे क्लोध भीम क्या करेगा उसको कस लेगा ठीक तो यह प्रक्रिया हो जाती है और यह क्रियाएं इतनी सीगरता और मतब तेजी से होती है कि ताने का जो कसाव है वो पहले की भाती बना रहे पाता है तो आई होब कि अब आपको यह समझ में आगा लपेटना वह छोड़ना छोड़ा किसके द्वारा जाएगा और लपेटा लपेटा क्लोध बीम के जाएग लपेटना या चोड़ना या इंगलिश में अगर आप याद करते हैं तो इसमें टेकिंग अप एंड लिफ्टिंग ओफ यहां पर यह हो जाएगा तो यह चार प्रक्रियाएं हैं शेर्डिंग पीकिंग बेटनिंग और लपेटना वह छोड़ना तो इस तरह से यह चारों हो गई अब हमें बुनाई की अगर प्रक्रिया पुछता है तो हम इसका अंसर कर पाएंगे तो हमने क्या करगों के भाग पढ़े ट्विस्ट पढ़ी और यह पढ़ा ठीक तो यह आपके तीन टॉपिक मेरे खाल से बिल्कुल तयार हो गयोंगे इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी तो आधुनिक करगों में अगर बात करें कि जिसे सजावटी बुनाईया यह डेकोरेटिव जो वीविंग्स होती है तो वहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो आधुनिक करगे में आपका एक जैकार्ड करगा और दूसरा कौन सा डॉबी करगा आता है जैकार्ड और डॉबी दो तरह का करगा आता है जैकार्ड क्या सजावटी भारी वस्तरों के लिए सुन्दर बहुत सुन्दर इस पर आकरशक मतलब इससे कपड़ों का निर्माण करता है तो मैंने पूरा आपको भी चार्ट दिया है मैं उस चार्ट से पूरा आपको है इस तरह के सुन्दर वस्तरों का निर्माण होता है और यह बहुत अधुनिक करगा है और जैकार्ड कर गह जो है वह बहुत ही जटिल और प्रिश्ट्रित डिजाइन बनाने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है ठीक है तो और ये भी जान लें कि जो जैकार्ड करगा है इसको बनाया किसने है तो जोसेफ मेरी जैकार्ड ने बनाया है सन 1801 में किसने जोसेफ मेरी जैकार्ड ने सन 1801 में इसको बनाया है ठीक और इसकी चमता 200 से 300 या 1000 या इससे भी अधिक ताने के सूत्रों को नि सो तीन सो एक हजार या इससे भी अधिक ताने के सूत्रों को नियंत्रित करने की इसकी छंता होती है बस इससे जादा आपसे कुछ नहीं पूछेगा मैंने यहाँ पर जोसेफ मेरी आपका जैकर्ड जो है जिनों ने बनाया था इसके बारे मैंने बता दिया आपको ठीक फिर अगला हमाराता है डॉबी करगा अगर डॉबी करगे की बात करूं मैं कि डॉबी करगा कौन सा करगा है तो डॉबी करगा जो है इसमें भी क्या होता है इसमें वस्त्र में चित्र बुने जाते हैं जोबी करगा में वस्त्र में चित्र बुने जाते हैं छोटी आकरिती वाल औह और करगे किह ऑप की तुझार यहीं पूछ तुद frågor करगे में गया है यह दपनाई जाती है मतलब बहुत ही complex design को यह बनाता है और डॉबी करगा जो है इसमें अक्सर जो नमूने होते हैं वो जामेतिय डिजाइन के होते हैं इसके बाद हम बात करते हैं कि जो machine है जो किसी भी प्रकार की machine या करगे में तीन क्रियाएं होती ही है जो भी मैंने आपको बताया कि shedding, picking और beating up ना ठीक है शेडिंग, picking और beating up हो गया इस तरह की यह तीन क्रियाएं तो आपकी होती ही होती है और फिर उसके बाद ताने पर नियंतरण, warp control और वस्तर नियंतरण ठीक है तो ताने पर नियंतरण, warp beam द्वारा रखा जाएगा और वस्तर पर नियंतरण किस पर रखा जाएगा आपके cloth beam के द्वारा रखा जाता है ठीक है तो आप शेडिंग प्रिकिंग के बारे में मैंने आपको बताई दिया है कि आप इसको बिल्कुल याद रखें इसको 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 ना करें उसके बाद हाँ थोड़ा सा मुझे यह लगा कि आपको जानना चाहिए तो इसका नोट भी मैंने यहाँ पर दे दिया है आप इसको पॉस करके नोट भी कर सकते हैं आप नोट करने का टाइम लिए सिर्फ आप इसको पढ़ ले तो अगर वस्त्र संडचना की प्रक्रिया मतलब फैब्रिक कॉंस्रक्शन किस किस प्रकार से बनाया जाता है तो घोल द्वारा वस्त्र का निर्माण किया जाता है सॉल्यूशन से तो घोल द्वारा जो वस्त्र का निर्माण है इसके अंतरगत यह सारी चीज़ा आती है आपकी फिल्म विधी है उसमें क्या है इस घोल को सक्री दरारो तथा घूमते हुए ड्रमों पर फैला जाता है कौन से विधि होती है फिल्म विधि एसे बाई चैन्स पूछ लेता है तो मैंने कहा कि ऐसा ना हो कि आपका छूटे ना फोम विधी जो है फोम विधी में क्या होता है लोजमेटाayan सूराओन के निफ्पर विभे की धार्थ में रिचाहन। खाग का निर्मान किया जाएगा जाएगा। प्रत्यक्ष रूप से तंतु द्वारा वस्त्र बनाना यह तो जो पहला था वो घोल द्वारा था और प्रत्यक्ष रूप से तंतु द्वारा वस्त्र बनाना फैबरिंग मेड़ डिरेक्टली फ्रॉम फाइबर से नम्दा नम्दा क्या है जो फर्स्ट पर हम लोग बिछाते तो उसमें क्या होता है कि फैल कर मिश्रित हो जाते हैं और दाने नहीं उखते और यह आवाज को भी अवश्योशित करते हैं तन्यता नहीं होती मजबूत होते हैं खीच कर पुना आकार करने की चमता होती है तो यह क्या है अमारा नमदा और नमदा कांका प्रसिद्ध है क्रिश्मीर का ठीक है इस देशत इस सभी प्रक्रियां के सयोग द्वारा तन्दो को आपस में बांद कर एक दूसरे से घूत कर वश् σας नहीं में जाता है यह दूने हुए या निटिंग किये हुए वस्त्रों से अधिक सस्ता होता है फेकने वाली वस्तूओं या टिकाओं वस्तूओं वे तु काफी अधिक उपयोग में लाया जाता है मतलब जो जितने भी डिस्पोजल सामान जैसे आपने खरीदे जैसे रक्स वगएरा ले लिए और उसको यूज किया कुछ दिन और उसके बाद फेक दिया तो इस तरह के बुनाई रहित विधी जो नॉन वुवन मतलब उसमें किसी भी प्रकार की बुनाई नहीं होती है अगला है हमारा सूत्रों द्वारा वस्त्र मनाना फैब्रिक मेड बाई मेड फ्रॉम यांस मतलब धागों स वस्त्र को बनाना तो इसमें क्या होता एक है ब्रेड मेथट इसमें सूत्रों को तिर्चे या लमवत इस्तिती में आपस में गूत लिया जाता है जिससे जूतों की लेस भी बनाई जाती है तो ब्रेड विधी के द्वारा जूतों की लेस का निर्माण होता है अगला है नि दे हुए लूप्स की सहायता से एक से अधिक सूत्रों को तयार के आता है यह बुनाई अपेक्षा वस्त्र तयार करने की अधिक शीग्र विधी है खीचने वाली तथन रोच में वस्त्र होते हैं जैसे हम अपने ओनी जैसे सवेटर्स बगएरा स्पशं होते हैं वह क्या है निटिंग विधी के अंतरगत आते हैं। लेस विधी क्या में है है? लेस आती है इंटर लेस इंटर लूप विदी आदी की सहायता से बनाया जाता है यह तो किनारों पर या पूर्ण वस्त पर इसके कुछ चित्र की सहायता से बनाया जाता है इसके किनारे या पूर्ण वस्त सजावटी होते हैं इसमें कुली चित्र में संरचना होती है या हाथ हब्सक् tirar द्टून से इसका निर्मार किया जाता है विविंग तो हम जानते हैं ताने बाने को आपस एक दूसरे के उपर लख़ते हैं तो आ इसको जाने रहे Uz livelihood थियुदी गोलक विदी से फिल्म विदी अर्फ विदि में आपका क्या करते हैं और इसके हबा का प्रवेश कराकर के क्या इसमें फोम उत्पन कर दिया जाता है और रबर और पॉली-युरितिन इसका उधारण है प्रत्यक्ष रूप से तन्तु का द्वारा वस्त्त बनाने मे नमदा विधी और बुनाई रहित विधी मतलब non-vulain method आता है सूत्रों द्वारा bread विधी जिस से की जूते की लेस का निर्माण होता है knitting विधी हम लोग जानते है knitting से क्या sweater स वगहरा का निर्माण lace विधी लेस से भी lace को बनाते है किनारों को सजाने के लिए बुनाई weaving तो हम सबी जानते हैं यह weaving ही होती है जो हम आप जिसके बने हुए हम आप वस्तर पहने हुए हैं ओके फिर इसके बाद मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगी कि यहां पर जो यह आप शेडिंग पिकिंग बेटनिंग और टेकिंग अप इसको बिल्कुल भी आपको ठीक है तो यह ताना है और यह बाना है अब यह मत सोचिएगा कि हैंड लूम पर इस तरह से ताना था उसको ध्यान दीजिए कि वह लंबाई थी ओके वहाँ पर क्या एक तरफ यह तरफ आपका यह इधर वार्बीम थी और यह इधर क्लोध बीम थी तो इसलिए यहां बुन हुए वस्त्र में ताने और भराओ के सूत्रों की इस्तिति को दर्शाते हैं ठीक है तो जो बुना हुआ वस्त्र है इसमें ताने की इस्तिति को जो दर्शाएगा वही क्या कहलाता है ग्रेन कहलाता है मतलब अगर टेड़े टेड़े हैं तो यह क्या है अलग अलग तरह की वहाँ पर क्या हो जाता है हमारा जो है किसी को जानते है कि कि इस में रहे हैं तो किसी भी ताने के सूत्र में लमवत ग्रेंड जो है होती है किसी भी भराओ के सूत्र में आड़े ग्रेंज की स्थिती होती है मतलब आपकी होरिजंटल और वर्टिकल की बात कर रहा है तो आप इसी से बायस को समझेंगे कि किस तरह ट्रू बायस किसको जब 45 डिग्री पर होएगा तो हमारा ट्रू बायस होगा मतलब अच्छे से बायस का मतलब ही आड़ा है ठीक है तो कैसा हो जाएगा वो आड़ा हो जाएगा अब यहां पर बहुत जादा बताते हुए ना कि प्लेन वीव में यह आता है यह सब तो आप लोगों ने खूब पढ़ा होगा प्रैक्टिकल भी किया होगा वेविंग भी आपने बनाई तो यहां पहना करते हुए हम लोग सीधे यहां पर चलते हैं जो मारे एक्जाम के पॉइंट ऑफ यू से मतलब आता है बस सिर्फ मैं उसी को बता रही हूं और जो आपको काम का लगे उसको आप पढ़ लीजेगा यहां पर सिर्फ यह पूछेगा कि बुनाई का नाम प्ले त्रेट इस्ते वाइल जिंगम ब्राड क्लॉथ mother पुछा के सब चिसके हैं आपके प। Rag Ball जेओं साधी बिनाई के बनाई के हैं इसी में कैली벽 ऑन्पर साधी बिनाई के बनाई ऑन्पराता है और भीफ की बात करें तोस से अफरस के र LDC करें तो मॉंग्स क्लोथ हा जाएगा और मॉंग कलोथ किसका है बास्केट वीव का हैं grande कर बिल्क ए उधारने जैसे ट्विल का इस लिए पूछ लेता है प्लेन का प्लेन और गार्वी जो 라वising Ooh g मैंने आपको बता दिया अब आप भूलेंगे नहीं शायद मुझे ऐसा लगता है फिर उसके बाद कि आपका आता है फिर सैटिन है और सैटीन है तो सैटीन सैटीन कि एक पूछता है ट्विल का पूछता है तो आपको याद करें बॉन के ब्रॉंड क्लाथ ये किसका मिपन करें तेहर के बात करेंगे तो है यह सब ये इसमें पूछ चुका में सर्ज भी पूछ चुका है तो ये उन्तरगत सैटिन सेटिन की बात करें तो सेटिन जो है वो क्रेप बेग सेटिन की यहां पर बात करें अच्छा मैं सिर्फ सेटिन में जो जानने वाला है वो मैं आपको बता रही हूं जो आपका सेटिन है जो सेटिन बुनाई है सेटिन वीव है उसमें क्या इसमें अक्सर यही प्रश्म जादा पूछता है कि ताने की प्रधानता है या बाने की तो उसमें जो सैटिन है उसमें ताने की प्रधानता होती है जो ताने के धागे है जो आपके वार्बीम है सैटिन में उसकी प्रधानता होती है और जो सैटिन है सैटिन में सैटिन और क्रेप सैटिन के बारे में बता दिया कि यह किसका आपके सैटिन तो आपके ताने के धागे मतलब उपर रहते हैं फ्लोट करते हैं और सैटिन में क्या होता है आपके बाने के धागे फ्लोट करते हैं कि धरा उपर बादित अंदरों को तिलशे रूप में तैरते रहते हैं यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर मैं भूत बाने के धागे और यह बाने के धागे तो दो चेल जजिक आ ground ऑर वूपर से चेल गया। क् GRैब्ध कि इसमें साथी स refusing स्योप से इसमें किया होती हैं तो साधी और सैटिन साटिन पूनाई का संयोग इसमें सूत्रों को अनीवित रूप से गूथा जाताई यह क्या होता है हमारा क्रेप होता है क्रेप से क्या ग्रेऱिए ट्लॉट्ध उस यह जोगेश्य क्रेप करूछ के सद्व पर यह जाती है सिल्क के वस्तर पर की जाता viktigt को खाए तो पाइल वी जो है वो पाइल में क्या होता है पाइल क्या 3D प्रभाव ले करके आता है क्यों क्योंकि उसमें लंबाई चोड़ाई के साथ में उसमें उचाई भी होती है तो पाइल भी कई तरह की है हमारी आपकी कट पाइल है मतलब जो लूप जिसका लूप यू रहेगा वो क्या होगा उसमें लूप बना हुआ है आपका तो वो वो ऐपकी वो लूप वाली हो गई ठीक है? और जब इसी लूप को ऊपर से काट डेते हैं तो वो हमारी कट्पर पाएल के अंतरगत आती है और ये पाइल को ब्रुश के समान की सता होती है तो ब्रश के समान होगी जब धारे को ऐसे कट कर देंगे तो इस तरह से इस तरह से खुल करके आ जाएगा तो ये ब्रश के समान की सता हो जाती है इसमें सादे ये ट्विल बुनाई के जमीन के सूतरों के उपर ताने या बाने के भराव के अत्रीक सेट को बुना जाता है जिसे लूप तयार होता है इस लूप को काटा जाता है या नहीं काटा जाता है तो वही मैंने आप से बताया कि जिसको काटा जाता है जिसको कट कट पाइल के नाम से जानते हैं जिसको नहीं काटा जाता है वह पाइल है हमारी ठीक ऐगाज या लीनो-वीव की बात करें तो अभी हमने दोत प्रकार के कर गे जिसे जिस्पेशल कर गे हैं जो कि आदूनी कर गे हैं वो कौन-कौन से हैं जो आपका जैकार्ड और लीनो बढ़ा ना तो जैकार्ड में क्या सुंदर परिष्प्रित दिजाइन का प्रयोग होता है और लीनो में आपका डॉबी वीव में जोमेट्रिकल पैटर्न होते हैं प्रस्न यहीं से पूचा जाता है और उसके बाद गाज या लीनो की बात करें तो यहां पर क्या होता है ताने की जोणियों को एक दूसरे के ऊपर प्रत्य भराओं के जल के प्रति-प्रतिरोधर इसे किसे मेंडरिन का अगर पूच लेगा तो ये फिर क्या है आपका ग्रेंडरिन? यह परदे का वस्त है यह किससे बना हुआ होता है ये गाज वीव से बना रुजया लीनो से ही होता है और हम कहें डबल क्लोथ की बात करें तो यहां पर अत्र अक्सर पूछा घया है तो आप ढूहुख्य गया है तो Grindr मेरे इसके workers को सबनाने से आप समंदित याद है तो आप सह Left और उसके भाद सबस्रों पेर करने में भाण या ंट्रिक्स मुठिया वह पांटिLast द Drucks Gr Не accommodation और फिर उसके बाद इसमें क्या होता है कि इसका पोत उत्तम प्रभाव देता है इसका टेक्स्चर कैसा होता है बहुत अच्छा होता है और इससे कौन सी बुनाई होती है आपकी हगग है ग्रेनाइट है और शटिल मदरास ठीक है तो यह इस तरह की तीन शटिंग मदरास और नमूने को किसी भी प्रकार से गूथा जा सकता है इसकी डिजाइन कैसी बहुरंगी प्रभाव वाली बड़ी आकर्टियों वाली होती है आकर्शक उत्तम लटकंचील मजबूती बुनाई सुत्रपन निर्भर करती है इसमें ब्रोकेट्स है दमंग दमस्क है और ट्रप होता है यह उस तरह के कपड़े जो होते हैं वो स्विष से बनाये जाते हैं अत्रिक्त भराव के सूत्र वस्त्र की सता पर छोटी डिजाइन को बुना जाता है ठीक है और फिर सजावती डिजाइन कभी-कभी बहुरंगी अत्रिक सूत्र की बनी डिजाइन की उल्टी ओर से काटा जाता है ठीक है तो इस तरह से आकरशक डिजाइन पीछे से खुरदरी होती है और कभी कभी खिच जाती है इस तरह से जो आपकी स्विवेल होती है उपर से बनी हुए होती है और पीछे क्या निकला रहता है धागा और वो खिच जाता है तो डॉटेट स्विस इसी प्र मजबूत ह distint नहीं होती है जैसे क ons है होता है जो下 इस Bolsonaro होता है इसका उदाहरण इस तो बुनाईयों के बारे मेरे बता दिया प्रस्खल यहीं से आएंगे बहुत बहुत जादा बहुत बेंगि नेहीं जाता है बहुत जादा नहीं पूछता आपसे कि हुए पूछे तो बहुत जादा नहीं पूछेगा अफेक्ट बेस्ट कोश्चन होते हैं आपके तो आप मेरे ख्याल से आपका जो है लीनो बुनाई गाज बुनाई यह सारी बुनाई आपको यहां पर क्लियर हो गई होंगी और जिसमें लीनो बुनाई का मैंने बात की थी उसमें बूलिएगा मत जिससे परदे शर्टिंग और ब्लाउज बनाने में उपयोग किया जाता है ठीक और स्विवेस भी आपने पढ़ लिया और लैपेट भी पढ़ लिया तो इस तरह से आपका जो डबल क्लॉथ है वह भी आपोस्ट्री के लिए यूज में आता है पाइल का भ नम्दा नमदे को बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे वह इसके आपके फसेट केही अंतरगत आता है फिर उसके बाद नमदा जो हमारा है वह कई प्र जिसे उनिम्दा है फर्म नमदा उसके बीप्रकार है और नमदा क्या यह फ्लोर की सजावट के लिए नम्दे का प्रियोग किया जाता है तुम इस तरह से हमने देखा कि मूले हुए और करता है फिर इन बात करें नीटिंग को भी हम नहीं हैं जादा में जादा यह वाली सूइस में आपस में बांद कर निर्मित किया जाता है तो यह तो परिभाशा है आपके वस्त्रों की तो जो निकों होते हैं और इनको क्या होता है कि जैसे किसी भी धिशा में कीचने पर क्या करते हैं आकार को परिवर्थित कर लेते हैं और यह यह भी जैसे मतलब इस तरह से लूप है अगर इनी के उपर लूप इस तरह से फिर उसके बाद यह ऊपर चड़ गया लूप इस तरह तो यहां पर जो निटिंग में जान लीजिए कि जो आपकी वर्टिकल जो वर्टिकल लूपस है आपके निटिंग में जो आपकी वर्टिकल लूपस है उसके अंतरगत क्या आता है हमारा निटिंग में आपकी जो वर्टिकल लूपस है उस लूपस में क्या आएगा यह इसको हम किस नाम से जानते हैं इसको हम बेल्स के नाम से जानते हैं क्या है यह यह बेल्स हैं ठीक है और जो इस तरह से जैसे इस तरह से लूप यह ऐसे करके जब हम लोग कैसे जब निटिंग करते हैं घर में स्वेटर बुनते हैं तो ऐसी ही तो हमारी सलाई पर इस तरह से आपका वार्प वाइज इस तरह रहता है फिर इसी के उपर से हम करते हैं तो यह क्या हो जाता है हमारा वेफ्ट वाइस ठीक है वार्प वाइस तो यह जो है हमारा यह वेफ्ट हो गया और जब ऐसे हम करेंगे तो यह हमारा क्या हो जाता है यह वार्प हो जाता है यह वार्प हो जाता है तो जो यह वार्प वाला है इसको हम बेल्स कहेंगे और जो यह वेफ्ट है इसको हम किस ना तो इस तरह से यह हमारा निटिंग वाला भी खतम हुआ तो आग जो आपकी विदिया है उसमें से आपने जान लिया निटिंग दोरा भी जान लिया और वीविंग के दोरा भी तो इस तरह से बस भूचे यह जादा इंपोर्टेंट लगा परिसज्जाएं वगरा आप देख लीजेगा बहुत परिसज्जा आप पढ़ चुके और जादा से जादा परसज्ज्जा में आपको बता भी चुकी हूं कि कौन-कौन सी परिसज्ज्जाएं होती हैं यहां पर मैं आपको यहां बताना चाहती हूं कि कुछ थेओरी इसके बारे में एक थेओरी है जो की क्या है डिफ्यूजन ओफ एनोवेशन यहां से अभी आप सोच अभी आपको याद आजाएगा कि मैं किस बात की बात कर रही हूं डिफ्यूजन ओफ एनोवेशन यह थेओरी किसने दी है यह इवर्ट रोजर्स के द्वारा दी हुई थेओरी है इसको आप नो डाउन कर ले इसको ग्रहन करता है शायद आपको याद आना शुरू हो गया हो कि मैं किसकी बात कर रही हूं तो कौन सबसे जादा जल्दी जल्दी कौन एडॉप्ट करता है हमारा इनोवेटर कौन होता है तो वही वाला यह है कि वही वाली थेओरी है तो यहां पर यह इसकी फाइफ कर उन्होंने बताई जो कंज्यूमर से उनकी क्या बताई वह कौन सा है पहला कौन सा होता है इनोवेटर ठीक है फिर उसके बाद दूसरा आपका है अर्ली एडॉप्टर क्या कहते हैं अर्ली एडॉप्टर हां तीसरा है आपका अर्ली मैजॉरिटी तीसरा नोट कर सकते हैं आ और्ली मेजरिटी फिर ठर्ड यह तो फॉर्ट पर हमारा आजाएगा लेट मेज़ोरिटी करम में भी लगाने के लिए आसकता है आपसे यह पूछ सकता है पहला कौन सा है बाद से नहें और फाइग में क्या जाता है लेगार्ड का इसको इसको इंगलिश में नौ प्रवरतन क हिंदी में ऐसा कुछ कहते हैं मुझे एकदम exact याद नहीं आ रहा है लेकिन आपको याद आ गया होगा जिन बच्चों ने इसको पढ़ा है तो नहीं भी पढ़ा है तो आप इंग्लिश वाला ही देख लें तो आपको यहां से जो आपके इवर्ट रोजर सहाब हैं उन्होंने यह आपको theory दी है diffusion of innovation innovation मतलब नई चीज को किस तरह से हम distribute कर सकते हैं कि लोग किस तरह से adopt कर रहे हैं consumer किस तरह से adopt कर रहे हैं ठीक है तो सबसे पहली category क्या innovator जो शुरू करता है फिर दूसरा early adopter जल्दी से adopt करता है फिर early majority फिर मतलब majority जल्दी से adopt करती है और late majority जो majority देर मे करती है और lagards जो की शरम वस क्या करते हैं सबसे last में करते हैं और इस लिए करते हैं क्योंकि society में सारे लोगों के पास वह चीज है और इनके पास नहीं है इसलिए तब यह करते हैं तो अब मैं एक एक बताती हूं आपको और यहां पर कर्व भी बताती हूं किस तरह का और percentage कितना कितना है प्रश्न यहां से पूछा गया है जिन लोगों ने पीवाई क्यों होंगे उन्होंने देखा होगा कि एवर्ट रोजर्स की तियोरी पूछी गई है यह आपके हर एक्जाम के लिए important है तो प्लीज इसको आप देखें और इसको समझने की कोशिश करें तो यह जो है तो यहां पर जो यह कर बनता है यह कौन सा बुल शेप कर्व कौन सा अगर पूछे आप से बुल शेप कर्व किसमें बनता है तो बुल शेप कर्व हमारा बनता है आपके डिफ्यूजन आफ इनोवेशन में इस तरह से बनने का कर्व यह हो गया आपका तो इनों ने कहा कि जो इनोवेटर है इनोवेटर का मतलब आप समझी रहोंगे तो यह कितने होते हैं 2-5% first adopt early purchase good knowledge मतलब जिसको किसी चीज के बारे में अच्छी knowledge होती जैसा मान लीजिए कोई नया नया फैशन आया तो क्या तुरंट उसको सब लोग अडॉप्ट कर लेते हैं नहीं सभी लोग तुरंट अडॉप्ट नहीं करते सिर्फ जिनको जादा knowledge होती है और वो क्या जल्द इसे इस्तेमाल करते हैं तो यहां पर जो आपके innovators हैं वो कितने होते हैं टू-टू आपके 5% ठीक है तो जो innovator है वो कितने हैं टू-टू 5% फिर early adopter की बात करूं तो early adopter वो है जो innovator से information adopt करते हैं और यह जरूरत के लिए खरीदते हैं उनको इसकी अवश्यक्ता होती है औ इन्हीं को क्या कहते हैं opinion leader भी कहते हैं या information लेने के बाद product को खरीदते हैं मतलब उसके बारे में जाजते पर रखते हैं और फिर क्या करते हैं product को खरीदते हैं तो यह जो हैं हमारे इनकी यह कितना प्रश्षत होते हैं 13.5% society में होते हैं यह कौन है हमारे यह सबसे पहले कि कहले हैं इनोबीटर यह हमारे हैं अर्ली एडॉपटर उसी gameplay Ris आगे हम बढ़ते हैं तो हमारी अर्ली मेजORITY और साथ किया होती है क्योंकि यह information knowledge लेते हैं और समान लेने में interest कम होता है और जिसे मतलब इनका बहुत ज़्यादा इनको अवश्यक्ता नहीं होती लेकिन देखते हैं कि हाँ उन्होंने ले लिया वो बड़े advance हैं तो हम भी जल्दी से इसको खरीद लेते हैं तो वो क्या होते हैं early majority होती है और ज लेट majority भी 34% की होती है लेट majority मतलब early majority खरीद ली फिर बाद में ये लेट लतीफ ये अपने peer group social class के लोगों के पास ये सारी चीजे हैं तो ये उनकी बराबरी के लिए उस सामान को खरीद लेते हैं और लेकिन उनका खरीदने में कोई interest नहीं होता उस चीज से लेकिन उसको फिर भी ले लेते हैं तो वो कौन सी है late majority है और जो लेगार्ण कितने होते हैं ये होते हैं आपके 16% सिकस्टीन परसेंट इसी में संतुस्ट हैं तो ये 16% वाले हैं तो इस तरह से हम देखेंगे कि सबसे पहले कौन आते हैं Innovator ठीक है फिर दूसरे नंबर पर Early Adopter ठीक है Innovator फिर Early Adopter फिर हमारे कौन से हैं तीसरे नंबर पर leate m hizo की एच्टि एले मैजरिटि और सोरी घ्रिमी ही धे ुर्ली मैजरिटी फिर उसके लेट मैजॉरिटी फिर उसके बाद लेगार्ट सबसे लास्ट में आते हैं तो इस तरह से देखेंगे यह पांच जो है यह क्लास दिये गये हैं ठीक तो यहां पर जो मैंने मुझे लगा कि यह इसको आपको जानना चाहिए कि अब जानना चाहिए तो अच्छा एक प्रस्ण आ जाता है तो अलपाका एक उट है ठीक है जो वूल की प्राप्ति होती है अगर मैं बात करूं कि अलपाका मैं थोड़े सा शॉर्ट में आपको जो वन लाइनर कोश्चन से थोड़े सा मैं शेयर करना चाहती हूं जो मुझे ल प्रस्पूर चाहता है और अमट के बारे में बधाना चाहती हूं कि अगर करती हूं यहां दो तरह का सिल्क होता है और कौन कौन सब्रइब की हुआ अबdedश के लिए यह सब तो हम लोग को पता है ना पचीस सो वर्ष पूर वुआ और जो वहां की रानी थी सी लिंग ची इनको रेशम की देवी भी कहा जाता है और इस्तिरी बिताने की जुरूरत नहीं है और फिर उसके बाद रेशम का जो कीट है उसके चार स्टेजेज है ना तो क्या उसकी जो कीट है उसकी चार कौन सा अंडा लारवा प्यूपा कीड़ा है फिर उसके बाद और प्यूपा कब बनता है प्यूपा स्टेज में ही सिल्क थ्रेट का निर्माण होता है ठीक है तो रेशम के धागे के निर्माण की बात अगर हम करें तो वहां पर सबसे पहले करते हैं क्लासिफिकेशन की बात करूं मैं तो यहां पर दो प्रकार का रेशम होता है तो कौन-कौन सा रेशम होता है एक तो आपका होता है वाइल्ड सिल्क स्वानिर्मित ठीक है कौन सा हो जाएगा वाइल्ड सिल्क में आपका स्वानिर्मित रेशम आता है और फिर उसके बाद एक होता है कल्टिवेटेड मतलब उत्पादेड जिसकी हम लोग क्या करते हैं खेती करते हैं तो दो प्रकार का एक cultivated हो गया और एक हो गया स्वान्रमित या wild silk के नाम से जाना जाता है तो आपका एक cultivated एक minute एक cultivated हो गया एक wild silk हो गया ये दो हो गया cultivated हो गया एक और एक हो गया आपका wild silk हो गया तो cultivated मतलब कि आपका उत्पाधित रेशम ठीक है यहां पर यहां पर कुछ नहीं थोड़ा से बस यहीं चेंज कर दूँ तो जो मुंगा टसर और अरंडी है यह आपके वाइल्ड सिल्क के अंतरगत आता है जिसको की हम क्या स्वानिर्मित रेशम कहते हैं और यहां पर cultivated मतलब उत्पादित रेशम तो उत्पादित रेशम में कुछ नहीं बस दो तरह का रेशम एक लपेटा हुआ और एक दूसरा कटा हुआ रेशम अगर मैं बात करूं मुंगा सिल्क की तो मुंगा सिल्क जो है यह विच्छ पर रहता है और इसमें क्या इसके यह ओक की वो जो टैनिक अमल होता है ओक की पत्तियों में तो इसी कारण इसमें टैनिक अमल पाया जाता है ठीक है फिर उसके बाद मैं बात करूं कि तसर तसर सिल्क की तसर रेशम की तो यह क्या है ओक यह बभूल के पत्तों पर प पाइजाता है अरंडी रेशम की बात में करू को मिलए होते हैं द्रक्स Whew पे Woo लप यहां वहात होता है और एस वानद मतलब खीच करके क्या घरते हैं उसको अभी त्रकार्र जांग पन द्रक्सम्न कुछ नहीं डारेक्ट मतलब खीच करके क्या करते हैं उसको आविरल रूप से यह प्राप्त किया जाता है इसकी लंबाई तीन सो से अठारा सो गश तक हो सकती है और इसमें बिना एठन दिये लच्चियों को क्या कियाता है लपेट दिया जाता है और कता हुआ रेशम क्या है जो हमारा जो कता हुआ रेशम है जिसकी कतने के मतलब क्या है कि वो छोटे छोटे रहे होंगे तभी उसको क्या कर दिया कात दिया ठीक है तो जो लपेटा हुआ रेशम है उसकी क्वालिटी कैसी जादा अच्छी होती है और जो आपका कता हुआ रेशम है उसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं उती है इस्में रेशम के समस्त छोटस तंतु जिन्हें लपेटा नहीं जा सकता है उनमें से जो रेशम तयार गिये जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं तो आपको यह clear हो गया होगा कि आपका अकसर खेती करते हैं वो cultivated हो गया और जो अपने आप जिसका उत्पादन हो जाता है वो क्या हो जाएगा कि wild वाला हो जाएगा ठीक है आपका तो इस तरह से ये दो तरह की category है जिसमें की हमने इसको बाटा है अब आगे हम लोग पढ़ेंगे कि हमारी जो रेशम है उस रेशम निर्म कि प्रक्रिया कौन-कौन सी है और रेशम के धागों को हम किन-किन नाम से जान सकते हैं कि बेशम के अगर प्राचीर आमों की बात में करूं तो रेशाम के अगर नाम पूछ लिए जाए तो आप इसको जानते रहे है कि कटे जा पट पितांबर तसर चिन पट और पट वस्त पीतांबर है आपका फिर टसर है तसर है आपका फिर उसके बाद चिन पट नोट कर लें आप बहुत क्लियर मैं यहां पर नहीं लिख पाती हूं और पट बस्तर ठीक है तो ये आपके सारे रेशं के नाम है वूंब हैं । नामे टा जाएगी और फाइब्र मूंजे बनाने की मतलिया जाए देगा सिल्कूर नाम Candice तो इसको आप नोट करने मेरे पास स्पेस भी बहुत जादा नहीं है मैं आपको एक साथ नहीं बता पाऊंगी तो आप नोट करते जैसे मैं बोलती हूं आप सबसे पहले अगर रेशंब बनाने की प्रक्रिया तो सबसे पहले पहले स्टेप आप नोट करिए कोकून की छपाई कोकून की छपाई करना फिर उसके बाद गोंद धीला करना मतलब डी गमिंग ओके गोंद धीला करना फिर उसके बाद धागे लपेटना धागे लपेटना चौथा स्टेप आपका है गाठे तैयार करना पांचवा स्टेप है धागा बनाना फिर चटा स्टेप है गोंद हटाना फिर उसके बाद घोंद हटाना क्योंकि मतलब यह आप सोच रहे होंगे कि गोंद को धीला करना शुरू में सॉफ्टनिंग की जाती है ठीक है धागा बनाने के बाद धी उसमें गोंद लगा हुआ होता है तो उसके बाद क्या गोंद को हटाना फिर इसमें वेंग एक रिया होती है मतलब वजन बढ़ाना वजन बढ़ाने के लिए भी बहुत सारे एजेंट्स का काम उसमें डाले जाते हैं जिससे क्या होता है रेशम का वजन बढ़ता है फिर आठवा इस्टेप है आपका ब्लीचि साइट से मैंने बताया था सिल्क और वूल दोनों के लिए बहुत अच्छा होता है और इसको युनिवर्सल ब्लीच के नाम से जाना जाता है फिर उसके बाद उसके ब्लीचिंग करने के बाद फिर रंगाई देन छपाई ठीक है तो आप उसका आगला स्टेप लिखेंगे ही माखे तायर करने पचमा ficou दागा बनाना फिर उसके बाद और फिर वजन बढ़ाना नेक्स है ब्लीचिंक सिरन्च के बद फिर आपकी डाइंग और डाइंक के बाद फिर आपकी प्रिन्टिक ठीक है तो डाइंग के बाद प्रिन्टिंग और किस से कौन सी इसमें diğer का प्र स्वानिर्मित रेशम को ही जंगली रेशम कहते हैं ठीक है तो जो लपेटा हुआ रेशम में वह कैसा हुष्ण कर निम निका होता है तो अब मेरेखेल से आपके बिल्कुल भी प्रशन गलत नहीं होने वाले है अगर पूछ लिया जाए तो और अगर प्रत्यास्ता पूचिज लेकिन अंहा भी बहुत अच्छी होती है और ताप के कुछ आलक होते हैं और यह क्या है दो इसकी तो तो क्या में carry प्रषी के दो लंग ओए ऑल्साइब को तीयों से स्टक्रेशन करता है तो इसलिए ऊकंत बेद आट धिखेगा तो इसलिए वह किस चीज का हो जाएगा दोहरा तंतु दिखेगा तो वह रेशम का हो जाता है ओके तो हम जो आपका अगर उस पर मैं बात करूं सिल्क की जिसे कि जब अनुप्रस्त और अनुदार काट करेंगे तो अगर लमवत काटेंगे तो बिल्कुल रॉड लाइक स्ट् प्रचना दिखती है तो यह पूछेगा तो इसमें आंसर आप कर देंगे तो इसी के साथ आज का लेक्चर हमारा खतम होता है बताएगा वीडियो कैसा लगा आप लोगों को और इसके बाद मैं टेक्स्टाइल खतम करती हूँ उसके बाद आपके जो पीवाई क्यू उसके सब्सक्राइब तैयारी है आपने तैयार किया बेक्स का दृचाइब बहुत है और यह समझ के की कि हम जो फूर इसको क्रैक करना कि अच्बरो ! करना है कि